हेल्दी होने के लिए या पतले होने के लिए या फिट होने के लिए जो आजकल ट्रेंड में वर्ड्स आए हुए हैं कि जी फिटनेस और तो उसके लिए आपको कोई बहुत मुश्किल सी डाइट करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल तरीका तो ये है कि अगर आप दो फुलके खाते हैं तो एक खाने लग जाएं, चार खाते हैं तो दो खाने लग जाएं और आहिस्ता आहिस्ता उसको एक पे ले आएँ। और जो फुल्का है उसको, रोटी को मैं फुल्का इसलिए कह रही हूँ कि जो फूलता है उसको फुल्का कहते हैं। ऊपर का जो हिस्सा है उसको अलग तोड़ तोड़ के नवाले बनाएं और जो नीचे का हिस्सा है उसके अलग तोड़ तोड़ के नवाले बनाएं। सिंपल सी बात यह है। और उसके अलावा आप ये कर सकते हैं कि जो क्रीमें वाली चीज़, क्रीम वाली चीज़, चीज़ वाली चीज़, आइसक्रीम, मीठा, डिज़र्ट, केक्स, पेस्ट्रियाँ, ये खाने कम कर दें, बेकरी की चीज़ें कम कर दें, बल्कि कि मैं तो कहूँगी कि छोड़ ही दें। जो कोलाज़ हैं, सोडाज़ हैं, ये पीने छोड़ दें। जूसेस, जो डब्बे के जूसेस हैं वो पीने छोड़ दें। फ्रेश फ्रूट खाएं अगर दिल कर रहा है तो, वो सबसे बेस्ट है। लोकल फ्रूट खाएं, पानी बाकायदा पिएं। पानी आपको दो से ढाई लीटर ज़रूर रोज़ पीना है। अब उसको डिवाइड कर लें, खाने के साथ ना पिएं, आप अलग से पिएं। जो टाइम मील्स के बीच में होता है, यानी कि जैसे ब्रेकफास्ट से लंच के दौरान का टाइम, या सुबह उठ के सबसे पहले आप पानी पिएं। उसके बाद आप नाश्ता कर लिया, नाश्ते के बाद जो लंच का टाइम है उसके बीच में वक्फ़ा होता है, उस वक्त आप पानी पिएं। फिर उसके बाद आप लंच और चाय, यानी शाम का जो हम चाय पीते हैं उससे पहले भी दो तीन घंटे का गैप होता है, आप उसमें भी पानी पी सकते हैं। यानी पानी आप उस टाइम पे पिएं जिस वक्त आप खाना नहीं खा रहे। हमारे बहुत से लोग खाने के साथ पानी पीते हैं, वो ठीक नहीं है। बेहतर है कि अलग पिएं उसको, ताकि खाने के हाजमे में पानी डिस्टर्ब ना करे, ठीक है ना। अच्छा, दूसरा, रोज़ मीठा खाने की ज़रूरत नहीं है। अगर मीठा खाने को बहुत दिल कर रहा है तो किसी के साथ मिल कर खाएं, ताकि शेयरिंग भी हो जाए, केयरिंग भी हो जाए और आपका कम भी हो जाए, ठीक है। उसके अलावा exercise, हरकत, मूवमेंट बहुत ज़रूरी है। रोज़ कुछ ना कुछ करना है। गर्मी है तो अंदर कर लें, यूट्यूब पे लगा के। फ़ोन तो सबके हाथ में है, बहाना तो किसी के पास नहीं, लेकिन फिर भी लोग बहुत बहाने बनाते हैं। मैं जिम जाऊंगा तो फिर करूंगा, मैं स्विमिंग के लिए जाऊंगा या मैं जाऊंगी, मैं तो दोस्तों के साथ ही कर सकती हूँ, मैं तो सिर्फ किसी क्लास लेके कर सकती हूँ, मैं तो अकेले कर ही नहीं सकती। क्यों भाई, आप अकेले क्यों नहीं कर सकते? आपने अपने लिए करना है, किसी के लिए नहीं करना। सोशलाइज आप अलग करें, दोस्तों के साथ ज़रूरी नहीं है कि आप exercise करें, आप सोशलाइज अलग करें, वो अलग अपनी मीटिंग रखें, लेकिन अपने आप को टाइम देने का, अपने अपना अपना और अपनी सेहत का ख्याल रखने का टाइम अलग है और वो सिर्फ आप उसके लिए ज़िम्मेदार हैं। ये नहीं कि मेरा दोस्त मेरे साथ नहीं गया, मेरी बीवी मेरे साथ नहीं गई, मेरा मियाँ मेरे साथ नहीं गया, मेरे बच्चे मेरे साथ नहीं गए। बहाने तो एंडलेस हैं, लेकिन हमने बहाने नहीं करने। हमने बाकायदा इन अपना ख्याल रखना है और ख़ुद ज़िम्मेदारी उठानी है। कोई नहीं जा रहा, फर्स्ट क्लास, कोई मसला नहीं, मैं ख़ुद कर सकती हूँ। क्यों नहीं कर सकती? बिल्कुल कर सकती हूँ। सबसे सुबह सबसे पहले आपने उठ के अपने आप को टाइम देना है और अपनी exercise करनी है। उसके बाद पूरा दिन है सबकी, सबके काम करने के लिए, सबका ख्याल करने के लिए। कौन आपको मना कर रहा है? आप ज़रूर करें, लेकिन अपना भी ख्याल करें। अपने, अपनी ज़िंदगी भी एक ही है, ठीक है, यही ज़िंदगी है। आधा साल तो गुजर चुका है, जुलाई आ चुका है, अभी भी छः महीने हैं। इस साल को पकड़ लें और शुरू हो जाएं अपना ख्याल रखना। नींद टाइम पे सोना है, आठ घंटे सात घंटे कम अज़ कम ज़रूर सोना है। और वक्त पे रोज़ एक वक्त सिलेक्ट कर लें कि मैंने इस टाइम पे सोना है। दो तीन बजे नहीं, दस बजे सो जाएं, नौ बजे सो जाएं। नौ बजे नहीं तो दस साढ़े दस तो सो ही जाएं ना, ताकि आपकी नींद पूरी हो। उसके अलावा आपने देखें, exercise हो गई, पानी हो गया, खाना कम कर दिया, ठीक है ना। उसके अलावा आपने नींद पूरी करनी है, ठीक है। पांचवी क्या चीज़ है, बड़ी ज़रूरी है, स्ट्रेस नहीं लेना, फ़िक्र नहीं करनी। बहुत सी चीज़ें होती हैं जिन जो हमारे कंट्रोल में ही नहीं है। अगर कोई दूसरा ऐसा काम कर रहा है और आपको उसकी फ़िक्र हुए जा रही है, हाय वो ऐसे क्यों कर रहा है, उसको ये हो जाएगा वो हो जाएगा, अगर वो नहीं सुन रहा तो उसकी फ़िक्र छोड़ दें, उसको समझा दें एक दफ़ा, लेकिन फिर उसकी फ़िक्र छोड़ दें। अगर अपनी कोई परेशानी है तो अल्लाह से दुआ करें, वो तो बेस्ट है। हमारा केयर टेकर, हमारे हर रास्ता आसान करने वाला अल्लाह है, उसको हमेशा हर काम में पहले लाएं। फ़िक्र हो रही है, अल्लाह को याद करें। काम कोई नया शुरू करने लगे हैं, अल्लाह को याद करें, सदका दें उसके लिए। अपने स्ट्रेस लेने से आप अपने मसल्स टेंस कर लेते हैं, अपनी ब्रीदिंग शॉर्ट कर लेते हैं। जब सांस सही नहीं लेते तो आपको सर में दर्द होने लग जाती है, आपके पट्ठों में दर्द शुरू हो जाती है, आपके नींदें उड़ जाती हैं, खाना पीना भूल जाते हैं, और या कुछ लोग बहुत ज़्यादा खाने लग जाते हैं स्ट्रेस में। दोनों ही चीज़ें ठीक नहीं हैं। सिंपल से टिप्स हैं, लेकिन ज़िंदगी इन्हीं के साथ सेहतमंद और तंदुरुस्त रखती है हमें। खुश रहें और दुआओं में याद रखें।